क्यों कि शहर की मशूर रखासा हुर्रा को जो एक नज़र देखने तक इसे बार बार देखने के आश है उस पर माता क्या वो वाकई में इतनी खुबसुरत है हाँ जमाल हुर्रा है वो हुर्रा हुस्ल की चिंगारियों से बनी हुई इश्क के लपकते शोलों में लिप्टी कि खौबों के गुल्शन की मैप्टी तली जवानी की जूंती हुई आदिशी शराब है वो जमाल कि जिसे तुम फांस कर लाए हो क्या वो शराब पीता है खावर नहीं वो शराब नहीं पीता मेरी हसीन रख्का साहुर्रा जो नहीं पीता उसे पिलाना बहुत आसान है मगर जो पीता है उसे ज्यादा पीने से रोपना बहुत ही मुश्किल काम है मेरे महभूब खावर जमाल मेरा चचा साथ भाई है मैं अपने चचा हमिर पिन अमीर जमाल के बाप का खजूरों का कारोगार बरबाद कर देना चाहता हूँ तुम्हारा काम हो जाएगा खावर और कोई ख्वाईश है हाँ एरी जिन्दगी के सबसे बड़ी ख्वाईश यह है कि मैं चमाल और उसके खांदान को परबाद करके रख दूँ उसके शान को मैं खात्म कर दूँ उसके माबाब का वोड़ापा रास्ते की धूल बढ़ जा खावर अगर किसी घर को बर्बाद करना हो तो सबसे पहले उस घर की कमजोर दिवार को गिरा देना चाहिए घर की बाकी दिवारें खुद बखुद गिर जाएंगी इसलिए तो मैं इस कमसोर दिवार को तेरे हुस्न के हुजूर में लिया आया हूं गुर्रा अपने खुबसूरत बीवी के होते हुए भी जमाल पराई और तो में बड़ी दिल्चस्पी लेता है जमाल और उसके खांदान को तो मैं बर्बाद कर दूँगी उसके महल पर तुम्हारा कपसा हो जाएगा मगर मुझे क्या मिलेगा मेरा हिस्सा क्या होगा मेरे उसनों जवानी के गुनाहों की कीमत क्या होगी यह तो बताओ सौदागर खावर तुम्ही मालिक होगी मेरी तिल्रुबाहुर्रा तुम इस शहर की बदनाम तरी आबरू बाखतार अकासा हो और मैं इस शहर का बाइज़द ताजिर हूं मैं तुम से शादी करूंगा और तुम्हें इस बदनामी बचलनी और पैज़दी की सिंदगी से निकाल कर इज़द क बख्षोंगा बलो कि क्या तुम्ही ये सौधा मजूर है मनजूर है मेरे इज़सर के सौधागर मनजूर है सब्पर करो जमाल बड़ी इजद वाले बड़े-बड़े सौधागर रकासा हुर्रा की गलियों के चक्कर काटते हैं हां मगर कब दीदार होंगे हुर्रा के आखिर वो कब आएगी और कितना इंतिजार करना होगा मेरी हसीम महमा बस इंतिजार खत्म हुआ जहमते इंतिजार की यह हुर्रा आपसे मुआफ़ी चाहती है मेरी हसीम महमान मिस्र की बेमिसाल रकासाए हुस्न और शबाब की हुसूर में जमाल बिन आमिर हद्याए सलाम पेश करता है खुबूल फर्माकर इज़त बख्षे हैं शुक्रिया है मेरे हसीन हुस्न के शैदाई मेरे रक्स के खद्रदान लीजिये कुबूल कीजिये जाम मुहबत यह शराब है ना मैं नहीं इसे पीना तो दूर इसे हाथ लगाना भी गुना है हाथ ना लगाओं हूंट लगा लो या फिर निगाहों से पीलो शीशे के पैमाने से नहीं तो जिस्म के मैं खाने के साही में पीलो जिस्म का मैं खाना है और दिल दिवाना भी है हुसन की शमा पर जलने को अब परवाना भी है लीजिये मेरे हसीन महमान जा में मुहबत पीजिये पीजिये ना यू जमाल यू यू मेरे दोस्ट मैं तुम पर अपनी सारी दोलत तुम्दा डाल माई यू जमाज मेरे यार पीजिये और पीजिये और पीजिये यू मेरे यार ये सब ये सब मेरे हुड़ा के लिए ये बेटा बेटा जमाल ये क्या कर रहे हो ये दोलत अमानत है ये शर्फिया खेरात जकात है बेटे ये मौताज गरीब यतिमों के लिए है बेटे इस अमानत में खया नत नकरो बेटे अल्लह नाराज होगा जकात खेरात जरूरत मंदों का हाक है वो ना ले जाओ बेटे तुम तुम ये ये दिरहम ले जाओ और और दिना ले जाओ अमी जान सही कह रही है ये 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 इतनी से अशर्फिया ये अशर्फिया तो मेरी शान के खलाफ हैं आखिर ये दौलत तुम्हे किस काम के लिए चाहिए ये मत पूछिए और भी दौलत तो दौलत ही होती है उसमें अच्छा क्या और बुरा क्या सखात क्या और खेरात क्या अल्ला नाराज होगा बेटे रिदे रिदे बेटे बेटे अरे बेटे सुनो मेरी बात जबार जबार पुर्णा तुम मेरी जुन्दगी हो तुम मेरी काइनात हो प्र, र, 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 र. अब दस्ताइब दिन होगे बेटी साथ दिन होगे तक क्यों नहीं आया उस दीन और इमान की दुश्मन होगे को खुदा समझे मेरे बेटे को गुम्राह कर दिया उसने मेरा शोहर मुझसे जीन लिया पीजान मुझसे जीन लिया बेटी कोई किसी को नहीं जीन सकता अगर इंसान खुद अच्छा बुरा समझे तो उसे कोई नहीं बिगार सकता लेकिन उसके बिगर्ने में तुम्हारे लाड और प्यार का बहुत ही बड़ा हात बेगम कोई भी मा अपनी ऑलाद को बरबात करना चाहेगी नहीं चाहेगी कभी नहीं चाहेगी लेकिन जाने अन जाने में माबाप ऑलाद की जिन छोटी छोटी घलतियों और बुरी आदुतों को उसकी मामूली बातें समझ कर उसे बेपरवाही से देखते तो वही बातें आगे चलकर और अलाद को बेपरवाह बत्तमी और गुस्ताख बनाकर बरबात कर देती है बिल्कुर सच कहा अगर अगर आप इजाज़त दे तो मैं हुर्रा के मकान पर जाओं बेगम ये क्या कह दिया आपने क्या कह दिया आपने आपका दिमाग तो खराब नहीं हो गया है बेगम जो उस बद्राम तरीन इलाके में आप जैसी शरीफ और मौजीज खानदान की बेगम उस तवायफ जादी हुर्रा से अपना बेटा मांगने जाएंगी मौफ कर दिजेगा गलती हो गए मुझसे बेटे की मुहबब और अपनी ममता में मैं तो ये भी भूल गई कि शरीफ खानदान में तो उस जगह का नाम लेना भी बेज़ती समझते है हमारे खानदान की इज़त अब उस मन्जिल पर आ गई है जहां अपने भटकते बेटे को सही रास्ते पर लाने के लिए मुझे अपने पूराबे को जलीर करना पड़ेगा मैं उस बतनाम गली से गुजर कर अपने बेटे तक जरूर पहुंचोंगा जरूर पहुंचोंगा मुझे जरूर आप बताएंगे रक्कास हुर्रा का बाला खाना कहां है अब यह उम्र और बाला खाने का शौक और वो भी दिन के बजयाले में अरे मिया इंसान को पिगड़ते क्या तेर लगती है और जब पिगड़ जाए तो तिन क्या और रात क्या और गोजाले मुर्रा चीजी ऐसी है देखते नहीं मचूर ताजिर आमिर बिन आमीर का बेटा जमाल बिन आमिर रखासा हुर्रा के तलमे चाट रहा है क्या कहा आमिर बिन आमिर मिस्र के मशूर ताजिर रही से शहर यानि जमाल के वालिदे बुज़र गवार मेरे दर्वाजे पर खड़े हैं जईफल उम्र आमिर बिन अमीर जमाल के वालिद क्या आप जानते नहीं आप किसके सामने खड़े हैं और क्या मांगने आया हैं कि सोच लीजिए मेरे पास तो देने के लिए कुछ भी नहीं है मैं मांगने नहीं मैं देने आया हूँ तेरी दुकान पर हमारे खांदान की जिन्दगी खरीदने आया हूँ मैं एक मा के बेटे और एक पीवी के शोहर को खरीदने आया हूँ मैं खीमत से भी ज़्यादा कीमत हैं मोटी ओगी हूँ यह हमारे खांदान की बहुत यह चीमति अनमोल मोटी ले ले और हमारा खांदानी हीरह में वापस देदे जाइफुल उम्र आमीर बिन अमीर जमाल के वालिद क्या आप जानते नहीं आप किसके सामने खड़े हैं और क्या मांगने आया हैं सोच लीजिए मेरी पास तो देने के लिए खुझ भी नहीं है मैं मांगने नहीं मैं देने आया हूँ तेरी दुकान पर हमारे खानदान की जिन्दगी खरीदने आया हूँ मैं एक मा के बेटे और एक बीवी के शोहर को खरीदने आया हूँ मैं क्यमत से भी ज्यादा कीमत हैं मोतियों की हूँ यह हमारे खानदान के बहुती कीमति अन्मोल मोती ले ले कि अजया हूँ यह हमारे खानदान के बहुती कीमति अन्मोल मोती ले ले और हमारा खांदानी हीरा हमें वापस देदें कमाल है मोती लेकर जमाल लटा दूँ अपनी खुआपगाह में अंधीरा करके तुम्हारे महल में पुजाला कर दूँ मैं पत्थर के मोती लेकर हीरे से भी ज्यादा कीमती इंसान जमाल को दे दूँ मैं इतनी बर्दा फरोश नहीं लेकिन तू इमान फरोश जरूर है खामोश है बुड़े इंसान इतनी उम्र हो गई और चांता नहीं जवानी माबाप की महताज नहीं होती वो खुस्न की गुलाम होती है जा चला जा यहां से वरना मैं तुझे धक्ते मार के यहां से बाहर निकल वा दूँगी बत्तमीज गुस्ता बतकार औरत मैं मेरे बेटे को यहां से लेकर ही जाओंगा जमाल बेटा जमाल कौन कौन बेटा जमाल कौन रहा है जमाल मैं तुम्हारा अप्वू जमाल बेटे कहा हो तुम मैं तुम्हारा अप्वू आया हूँ तुम्हारा बाबाजान चोड़ दे गुस्ताख मुझे छोड़ दे मैं तुम्हें यहां से अंदर नहीं जाने दूँगी मैं मेरे बेटे को लेकर जाऊंगा तुम अपने बेटे को यहां से नहीं ले जा सकते जो एक बार मेरी जुल्फों के जाल में और मेरी आंखों के काजल में फल्चाता है या तो वो अपनी जान से जाता है या फे फकीर बन जाता है कि अपने बेटे को तुझ जैसी खूपसूरत बला से बचा कर ही रहूंगा तुम अपने बेटी की लाश भी नहीं यहां से लेकर जा सकते ले जाओ इसे यहां से दूर अदा दो इसे बत्तमीज मुझे छोड़ दे मुझे मेरे बेटे से मिल ले दे छोड़ दो इने छोड़ पिटे खावर अब कर दे शर्म गोस्ताख मेरे चाचाजान के साथ बत्तमीजी करते तुझे शर्म नहीं आती है खबरदार जो अब तुमने मेरे चाचाजान की शान में कोई गोस्ताग ही कि अच्छाजान आप घर जाईए मैं जमाल भायजान को लेकर घर आता हूं च्छाजान शाम होते ही जमाल भायजान मेरे साथ घर वापस लाटाएंगे आखिर मैं आपका वादी जाओं आये च्छाजान खावर खावर वहां क्या कर रहा था अच्छानक वहां आया और मुझे बेज़त होने से बचा लिया अगर उनकी दोस्ती खावर से है तो यह अच्छी बात नहीं है खुदा रह्म करे मेरे से ताज पर यह खुदा की महरबानी समझो कि उसने आउलाग के सीने में मां का दिल नहीं रखा वरना मां की महबत में मेरा बेटा कितना तड़ता ठीक है बिलकुल ठीक है हुर्ड़त पर्णों हुर्ड़त कलिए झाल कले प्रोड़त कलिए खावर यह तुमने अच्छा नहीं किया अच्छा नहीं किया तुमने खावर इस बच्छा औरत खुर्रा को साथ में क्यों लेकर आ गए मैं तो नहीं चाहता था चछा जान पर मैं क्या करता क्माल भाई जान तो इसके बिनाने के लिए तैयार ही नहीं थे इसलिए मुझे मजबूरान खुर्रा को भी अपने साथ में कराना भी लेकिन ये फाहेशा धर में दाखिल नहीं हो सकती नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती मैं अब पूछता हूँ क्यों नहीं हो सकती जहां मैं रहूंगा वहां ये भी रहेगी नहीं ये यहां नहीं रह सकती ये घर है बाजा नहीं ये शरीफों का घर है और शरीफों का ये घर नेकी और शराफ़क की तरह पाक है और किसी पाक जगह पर पैर की जूती लाना गुना है उस पाक जगह की देज़ती है मुझे पैर की जूती कहा सुना तुमने इसमें मुझे पैर की जूती कहा कितने पैरों से उत्री ही जूती मेरे अक्र के अंधे बेटे जमाल के सरका ताच बनी हुई है सुन रहे हो बुजदिल ये बुड़ा मिस्र के बातार हुसनी के मशूर तवायफ खुर्या कि बेच्जदी कर रहा है बेच्जदी तो तुने यहां आकर हमारी करती है हमारी घर में गदम रख कर अपार जान अब अगर एक लफ़ में दुर्रा के शान में ताना एक लफ़ में हां चया करेगा तू क्या करेगा बाप परी हात उठाएगा दू बाप पर एगा भा परी नहीं मा पर भी बाबाप पर हाथ उठाएगा हाँ तुम बाबाप पर हाथ उठाएगा हाँ मजबूरन ये भी करना पड़ेगा फुर्ण और उसके सात्यों की बेज़त ही रखते बर्दाश नहीं करूगा कभी परदाश नहीं करूंगा और तुम इन आवारा लोगों की वज़े से बाबाप की बेज़ती परदाश कर सकते हो ये नेरे लोग आज के मिले हुए गया लोग तुम्हें इतने अजीज हो गये हैं कि हमें हमें जलील करने के लिए तैयार हो गये हो तुम आओ हुरा साजिंदों कनीजों खुलामों तुम सब भी आओ आज से तुम सब यहीं रहोगे यहीं महफिल जमेगी और यहीं नाच गाना होगा खबरदार खबरदार रुक जाओ धरी ये घर मेरा है इस घर का मालिक मैं हूँ मैं तुम सब को बाहर निकाल दूगा इस गलत वहमी में मत रहिए गाचाचाचाचान तुम आपने अपनी दुकान अपना ये मकान अपना सारा कारोपार अपने बेटे जमाल के नाम कर दिया था तो वो इसका मालिक बन गया और अब अब मैंने यसा कुछ आपके बेटे से खरीद लिया है खरीद लिया है आप अब मैं इस मकान का मालिक हूँ आपका इसमर कोई भी हाद नहीं है कैसे हग नहीं है हाँ कैसे हग नहीं है ये मिरे शोहर के खून पसीने की कमाई का बनाय हूँ मकान है वो खून पानी बन गया है चची जान जब आपने अपने समकुछ अपनी उलाद के नाम लिख दिया था तो आपका यह हग चाता रहा और अब आपको यहां से चाना होगा यहां यहां से निकाला जा सकता है यह जो कुछ भी कह रहा है पिलकुर ठीक कह रहा है आमी जान यह धोका किया हमारे साथ? अपने बूरे बाबाब के साथ धोका किया तूने तूने हमसे ये घर छीन कर अपना घर जहनुम में बना लिया है पेटे अपना घर जहनुम में बना लिया है अल्ला तुझे कभी माव नहीं करेगा अल्ला तुझे कभी माव नहीं करेगा हाहाण लंग या लॉषन लॉषन भॉन को हुआ है है हां आ या या आ आफ है या ल जो है कि अविए जाहख ज vista की आफ हैं ना Likewise, Yeah या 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 या일ा या आ ये ये यूरे मेरे मेरे बुरे बरताव और घर के गंदे माहौल में बेहिज्जत होकर न रह सके और वो अपने बाकी जिन्दगी किसी मुकदस मकाम पर बसर करने के लिए रवाना हो गए मगर मेरे शोहर परस्क बीवी ने मुझे तबाही से बचाने के लिए मेरे साथ रहना अपना फर्स समझा और वो जल्मों सितम सहती रही आखिर उस बच्चलंग जालिम हुर्रा के कहने पर मैंने अपनी वफा श्यार बीवी को तलाक दी दी और खावर में उसे मजबूर बनाक उसना शादी करने के कोशिश की मगर उस नेक सीरत पाक दामन ने उसे ठुकरा दिया और वो बैचारी अपने माबाब के घर चली गए जैसे जैसे दॉलत कम होती चली गए हुर्रा की महबत पी कम होती गए और मैं दौलत कमाने के लिए शहर के हर जुआ खाने में जा जाकर खूब जुआ खेलने लगा जुए से आज तक कोई भी इंसान अमीर नहीं बन सका नहीं बन सका अमीर यह बात उस वक्त नहीं आज आज में इस समझ में आई है कि जुए के कमाई से आज तक किसी ने भी महल दुकान या कारखाने नहीं बनवाए हैं दौलत का लालच दौलत का हसीन खाग इंसान को अंधा बना देता है मैं मतलबी खुदगर्ज और दौलत का लालच इंसान बन गया था अशर्फियों की जगस आप कहां से आ गया मगर मगर यह कैसे हो सकता है अभी कुछ दिम पहले तो यह संदूक अशर्फियों से भरा हुआ था मैं जानती हूं यह चाला की यह बदमाशी जरूरू उस जमाल ने की है उसने अपने बात की कमाई हुई दौलत को यहां से निका अशर्फिया है है जो आओ उसकी मरम्मत करते हैं अब बता चल जाएगा कि उसने अपने बात की कमाई हुई दौलत यहां से निकालकर कहां चुपा दिये कि जलो आओ जमाल कहा है वो अशर्फिया जो हमने संदूक में चुपा रखी थी कहां है कौन से अशर्फिया जो तुमने मेरे इश्च के जुनून में मेरे घुस्त जवानी पर लुटाई थी बताओ वो कहां है सच मुझे पता नहीं मुझे तो यह भी पता नहीं तो सारी जौलत तुम तुमने कहां चुपाई है मुझे यह बताओ जमाल कि तुमने वो अशर्फिया संदूक से निकाल कर उनकी जगा एक सांप रखिया है कहां है बताओ कि कमीने कि दगाबास कि साब तो तू है तू आज तीन का साब कि अकयर की आजिए यद्र कि अर्टू ईघ्रियन साबगे करी बताओने वुझे में अविजए कि विरुन खिए बतार श्acción का सब्सक्राइए विचान एक जकली प्रेड़ू